कि बिरहा जगत में लेडीज कालकारों में, मैं बता दूँ एक इतिहांस बिरहा जगत की, कि बिरहा जगत में लेडीज कालकारों में गीता त्यागी दुसरी कालकार है पहली कलकार विरहा जगत में अगर कोई लेड़ी जाया तो उसका नाम थहुमा बैरागन जो परतापकड इलहाबाद की थी और दुसरी गाई का गीता त्यागी आई विरहा फिल्ड में लेकिन जब गीता त्यागी विरहा फिल्ड में आई तो बिरहा जगत में एक भूचाल आ गया एक भूचाल आ गया और गीता त्यागी ओगाई का थी और ओगाई का है जिस जो एक बार बिरहाय अगर गा देती थी तो हम लोगों जैसे आदमी को गाये को मंच किप सामने भाईया एक बार समझना पड़ता था कि अगर उनईस भीष हो जाएगा तो गीता त्यागी लेडिज है जेंस का क्या होगा इसलिए इसको कम से कम पंदरा भीष करना पड़ेगा तब होगा तुलना फिर लेडिज उर्जेंस से अगर अठा ओनईस सा भीष रह गया तो कुछ होई नहीं सकता है तो गीता त्यागी हो थी मैं चाहूँगा कि उनके हस्वेन भी यहां मौजूद है जिन्होंने अथक परिश्रम करके गीता त्यागी को गीता त्यागी बनाया जिन्होंने अथक परिश्रम करके उनकी परिश्रम थी कि गीता त्यागी गीता त्यागी हो गई तो मैं चाहूंगा कि एक बारो भी मंच परावे और आप लोग दर्शन के जिए मैं उनका सम्मान करना चाहूंगा यही हैं उनके हस्मेंग जिनका नाम है दयानंद और यह अपने गाओं का परधान जो बिहार में मुख्या होता है मुख्या भी रह चुके हैं मैं बहुत बहुत हम लोग पंदरा बरिश रहे हैं हम लोग बहुत आप लोग का भारी है कि आप लोगों ने आया और हम लोग के दरवाजे का सोभा बढ़ाया धन्यवाद और भुलू मस्ताना जिला पार्षद भी आए बताना हमको नहीं है आप लोग देखे भी होंगे टीवी पर कि जिनके जिनको फर्स्ट नमर दिलवाने के लिए बिरहा मुकाबला में उम्प्रकास यादो को कितना मेहनत करना पड़ा उसी गंगा घाट पर हम जातपात नहीं देखते हैं जो जैसा है वही करते हैं तो भुलू मस्ताना ओ मस्ताना जी है मैं चाहूंगा कि आँए अच्छा अच्छा तो यही भुलू मस्ताना है जो विरहा मुकाबला में वन नमबर पर फर्स्ट नमबर पर आए और अब कहना कहना क्या है जो भी देखे होंगे लाइप प्रोग्राम चल रहा था कासी बनारस में मड़कड़का घाट के भगल में तो सब लोग देखे होंगे तो धन्य बाद है बहुत बहुत और दो मिनिट के लिए गीता थे आगे सभी लोग कहते हैं कि दो लाइन कुछ है का देजिए दो ही तीन मिनट इनको हम दे रहे हैं और दो ही